यदि आपने कोम जोड कैसे बनाए भाग पहला देखा है तो अब दूसरी लकडी पर निशान लगाने के लिए और काटने के लिए तयार है चरण पहला दूसरी लकडी काटना सीरे को उपर की ओर रखते हुए दूसरी लकडी को शिकंजे में कसे दूसरी लकडी के सीरे के उपर पहली लकडी की उंगलियां को पकड़े उंगलियों की जगह के निशान लगाने के लिए मार्किंग नाइफ और पैंसिल का प्रयोग करे गुनी और पैंसिल का प्रयोग करते होए निशानों को सभी और ले जाए दोनों लकडियों के मिलने वाले किनारों को एक दूसरे के सामने रखे और दूसरी लकडी पर अतिरिक लकडी का निशान लगाने के लिए कई लाइन बनाए सुनिश्चित करें कि आप पहली लकडी की उंगलियों के अनुसार ही खाचे बना रहे हो अब दूसरी लकडी पर उंगलियों के निशान लग गए है, इसे शिकन जमे कसे और इसी प्रकार से दोहराए जैसे अतिरिक लकडी हटाने के लिए पहले किया था चरण दूसरा जोडना और चिपकाना दूसरी लकडी के तयार होने के बाद उनकी अनुरूपता जाचने के लिए मैलट की सहायता से दोनों लकडियों को एक साथ जोड़े गुनिये की सहायता से जाचे कि दोनों लकडियां एक दूसरे के साथ 90 डिगरी के कोंड़ पर है या नहीं यदि जोड बहुत अधिक तंग है तो चौरसी से काट कर सुधारे यदि लकडियां अच्छे से मिल रही है तो उन्हें आपस में आडेजिव से चिपकाए उन सभी किनारों पर आडेजिव लगाए जो आपस में मिलेंगे आडेजिव एक समान लगाए लकडियों को आपस में जोडने के लिए मैलिट का प्रयोग करे यदि जोड बहुत अधिक डीला है तो जब तक आडेजिव सुखता है तब तक आप लकडियों को एक साथ पकड़ने के लिए शिकंजे में कसकर रख सकते हैं या फिर बहतर जोड के लिए आपको उंगलियों को दोबारा काटना होगा यह सुनिश्चित करने के लिए गुनिये का प्रयोग करे की कौन सीधा है या नहीं लकडियों को सुखने के लिए छोडने से पहले उन किनारों के उपर लकडि का बुरादा लगाए जहां दोनों लकडियां आपस में मिलती है बुरादा लगाने से पहले अंदर के कोने पर थोड़ा आडेजिव लगाए आडेजिव के सुखने के बाद उंगलियों के उन हिस्सों पर निशान लगाने के लिए स्ट्रेट एज और पैंसिल का प्रयोग करे जो दूसरी लकडि से बाहर निकल रही है शिकंजे में जोड को कसे और बाहर निकले हिस्सों को काटने के लिए क्रॉस कर टारी का प्रयोग करे अतिरिक्त लकडि हटाने के लिए आप चौरसी का भी प्रयोग कर सकते है शिकंजे में जोड को उल्टा करे और बड़े रंदे का प्रयोग करते हुए उंगलियों को एक बराबर समतल बनाए समकोण को सुनिश्चित करने के लिए भारी किनारे के साथ गुनिये का प्रयोग करे गुनिये की सायता से अंदर के कोणों के कोण की भी जाच करे एक और रखते हुए जोड को शिकंजे में कसे और जोडर हित जोड दिखाने के लिए किनारों पर रंदा करे अब आपने कॉम जोड बनाना सीख लिया है